सब्सक्राइब कीजिए जड़ी बूटी परिचय चैनल को और बेल आइकन को दबाइए आयुर्वेदिक देसी जड़ी बूटियों के बारे में सभी जानकारी पाने के लिए। इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक और शेयर ज़रूर करें। नमस्कार दोस्तों, जड़ी बूटी परिचय चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको एक और वन औषधि नागरमोथा के बारे में बताने वाले हैं। और यह जो औषधि है, यह एक प्रकार की सुगंधित औषधि है जो कई सारे रोगों में भी काम करती है और इसको पूजा पाठ में भी प्रयोग किया जाता है। इसके बारे में आगे विस्तार से जानेंगे। उससे पहले हम आपसे कहना चाहेंगे, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए सबसे पहले हम इनके नामों के बारे में जान लेते हैं। यह जो वनौषधि है नागरमोथा, यह कई सारे नामों से जानी जाती है, जिसे नागरमोथा इसका प्रसिद्ध नेम है। इसके अलावा बदर मोथा, बीजा मोथा, मुक्ता, इसके अलावा नटग्रास जैसे अनेकों नामों से इसको जाना जाता है। आप इसको किस नाम से जानते हैं अपने इलाके के हिसाब से हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताइए। दोस्तों, बात करें इसके परिचय की, तो यह एक प्रकार की जड़ होती है और इसको जो है तोड़ने से एक बहुत ही अच्छी सुगंध फैल जाती है और ये सुगंधित होती है, तो इसलिए इसको हवन सामग्री या पूजा पाठ तंत्र जैसे कामों में भी इसका प्रयोग किया जाता है। यह औषधि पाकिस्तान, बांग्लादेश में अधिक मात्रा में पाई जाती है। इसके अलावा ये भारत में भी होती है और इसको ऐसे उगाया भी जाता है और ये वर्षा ऋतु में बहुत अधिक मात्रा में पैदा होती है। तो इसके अगर उपयोग की बात करें, इसका जो उपयोग है कई सारे रोगों में किया जाता है। जैसे इसका प्रयोग मलेरिया में इसका प्रयोग किया जाता है, ज्वर में इसका प्रयोग किया जाता है और भी बुखारों में इसका प्रयोग अन्य औषधियों के साथ मिक्स करके इसको प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा इसका प्रयोग जो है खूनी बवासीर में भी किया जाता है और शरीर की चमक बढ़ाने के लिए भी इसका प्रयोग किया जाता है। इसका प्रयोग उबटन बना करके शरीर पर लगाने या चेहरे पर लगाने के लिए भी किया जाता है। यह सभी प्रकार की समस्याओं में इसका प्रयोग किया जाता है, चाहे वो बालों की समस्या हो, चाहे वो उबटन या चेहरे की रंगत निखारने वाली बात हो, उन सभी में इसका प्रयोग किया जा सकता है। बस इसका जो प्रयोग होता है आपको ध्यान रखना है, ये अलग-अलग औषधियों के साथ अलग-अलग प्रभाव दिखाती है। और इसके अगर स्वभाव की बात करें तो इसका जो स्वभाव होता है गर्म व खुश्क होता है दूसरे दर्जे में। और इसकी जो एक, अगर इसको अकेला लेते हैं तो इसकी जो मात्रा होती है वो एक से तीन ग्राम तक की होती है। वैसे इसको जो है जब भी प्रयोग करें तो वैद्य के निरीक्षण में ही इसका प्रयोग करना चाहिए।
उसका प्रयोग अन्य रोगों में भी अलग-अलग औषधियों के साथ अनुपान भेद से कई सारे रोगों में किया जाता है। इसके अलावा इसका प्रयोग पूजा पाठ, तंत्र मंत्र में इसका बहुत अधिक मात्रा में प्रयोग होता है। हवन में इसको डालने से हवन सामग्री जो होती है वो बहुत ही सुगंधित हो जाती है और इसका प्रयोग तंत्र मंत्र या टोने टोटके में भी प्रयोग किया जाता है। यह एक बहुत ही अच्छी औषधि है जिसका अनेकों प्रकार से प्रयोग किया जाता है। और एक बात आपको यहाँ पर हम बताना चाहेंगे, ये जो आप अभी देख रहे हैं ये फल, ये जड़, नागरमोथा की जो जड़ है, ये जितनी भारी होती है उतना ही ज़्यादा अच्छा इसको माना जाता है। इसका एक पहचान करने का तरीका ये भी होता है कि इसको अगर पानी में डालते हैं तो अगर ऊपर ये तिर जाती है तो वो उतनी अच्छी नहीं मानी जाती, और अगर ये पानी में नीचे बैठ जाती है तो वो अच्छी मानी जाती है। जितनी ज़्यादा वजन की ये गांठें होगी, ये जड़ें होगी, उतना ही ज़्यादा अच्छा क्वालिटी इसमें मिलने वाली है। इस बात का भी आप ध्यान रख करके इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो यह थी जानकारी नागरमोथा के बारे में। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। किसी और जानकारी को देखने के लिए अगर आप किसी जड़ी बूटी के बारे में जानना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके उसके बारे में बता सकते हैं।
आज के लिए इतना ही। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि वे भी इस जानकारी का लाभ उठा सके। ऐसे ही और जानकारी देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय श्री कृष्ण।